Manipur में जो हो रहा है वो मोदी सरकार की एक सोची समझी साजिश है। हिंसा शुरू हुए पैंतालीस दिन हो चुके हैं, सौ से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है, हजारों लोग अपना घर छोड़ने को मजबूर हैं। हिंसा लगातार बढ़ रही है, घायलों और मारे जाने वालों का आंकड़ा बढ़ रहा है, फिर भी पीएम मोदी चुप हैं। हर राज्य में चुनाव के समय डबल इंजन की सरकार पर सीना पीटने वाली मोदी सरकार ने Manipur मामले में आंखों पर पट्टी और मुंह पर ताला लगाया हुआ है। इस डबल इंजन की सरकार ने बरसों से एक साथ रह रहे कुकी और मैती समुदाय को लड़वा दिया है। इसी में ये माहिर हैं। हर छोटी से छोटी घटना पर ट्वीट करने वाले पीएम मोदी ने Manipur की घटना पर एक भी ट्वीट नहीं किया है। हिंसा कितने बड़े लेवल पर हो रही है, इसका अंदाजा आप इस बात से लगा लीजिए कि उपद्रवियों ने केंद्रीय मंत्री तक का घर फूंक दिया। चलिए मान लेते हैं कि पीएम तो अपने दोस्त अडानी के साथ कोई नई सौदेबाजी करने में लगे होंगे, लेकिन देश के गृह मंत्री अमित शाह को भी Manipur पहुंचने में पच्चीस दिन लग गए। पश्चिम बंगाल जैसे विपक्ष शासित राज्यों में हिंसा होने पर बवाल मचा देने वाली भाजपा Manipur हिंसा पर चुप्पी साध लेती है। दो दिन पहले आई रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि Manipur विधानसभा चुनाव में भाजपा ने उग्रवादी संगठनों से मदद ली थी। ये BJP की असलियत उजागर करता है। ऐसी पार्टी की सरकार से भला Manipur में शांति और सद्भाव की उम्मीद बेमानी है। दरअसल हिंसा भाजपा सरकारों के स्वभाव में है। देश के तीन राज्यों Manipur, उत्तराखंड और महाराष्ट्र में BJP सत्ता में है और तीनों राज्यों में लोग आपस में ही लड़ रहे हैं, क्योंकि यहाँ डबल नहीं ट्रबल इंजन की सरकार है।